Hello everyone, welcome to examdost my dear friends. I am back again with very short video for all of you, जिसमें मैं बात करने वाला हूं network analysis के बारे में। तो यार network analysis जो है ना हमारे exam dost ऐप पे जुलाई बैच का फर्स्ट सब्जेक्ट था जो कि रिसेंटली हमने खत्म किया है। अब network analysis एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि मेरे दिल के बहुत करीब है। वाई? क्योंकि इसी से आपकी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन सभी की शुरुआत होती है। कोई भी बच्चा एक अच्छा इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर तब तक नहीं कहला सकता जब तक कि उनका network analysis पे एक अच्छा कमांड ना हो। क्यों? क्योंकि यार देखो, इसके बिना ना तो आप एनालॉग कर सकते हो, ना ही आप कोर सब्जेक्ट कर सकते हो। और बहुत सारे बच्चों को पता है एनालॉग टफ लगेगा, बहुत सारे बच्चों को इलेक्ट्रिकल का कोर टफ लगेगा, लेकिन एक्चुअली जो होता है ना वो जड़ जो उनकी लाई करती है वो network analysis में लाई करती है कि network analysis उनका वीक रह जाता है, जिस कारण से they are not able to do well in their other subjects as well. तो देखते हैं यार हम लोगों ने network analysis के अंदर क्या-क्या कवर किया है। तो देखो यार कुछ अगर इंटरेस्टिंग स्टैट्स मैं आपको बताऊं, हमने network analysis का कोर्स कवर किया है बच्चों in a matter of 84 hours, ठीक है, जो कि मैं कहूंगा neither too long nor too short, क्योंकि यार देखो इसको ले जाने के लिए आराम से 100 आवर्स के ऊपर ले जा सकते हैं, 150 आवर्स के ऊपर ले जा सकते हैं, लेकिन मेरा ऑब्जेक्टिव exam dost पे ये नहीं है कि एक एक सब्जेक्ट को इतना ड्रैग कर दूं कि बच्चों को टाइम ही ना मिल पाए और कोई सब्जेक्ट करने का। यहां पे हमने 84 आवर्स में कवर किया और कितने डेज में, अगर मैं संडेज को इंक्लूड करके बोलूं बेटा 22 डेज में, ठीक है, 22 डेज के अंदर हमने 84 आवर्स, अगर मैं संडे को इंक्लूड कर रहा हूं, कवर किया है। इसमें हमने क्लास के अंदर बेटा 800 से भी ज्यादा क्वेश्चन किए। अब ये 800 का काउंट कैसे है, जो क्वेश्चन मैं क्लास में लाइव सॉल्व कराता हूं प्लस जो असाइनमेंट में देता हूं। अब आप कहोगे सर असाइनमेंट वाले कैसे काउंट कर रहे हो क्लास क्वेश्चन में, क्योंकि बेटा जितने भी क्वेश्चन मैं असाइनमेंट में देता हूं सारे के सारे मैं क्लास के अंदर सॉल्व कराता हूं। मेरे हर कोर्स का यही फंडा रहता है कि जितने क्वेश्चन मैं आपको पर्सनली प्रोवाइड कर रहा हूं वो सारे मैं आपको सॉल्व कराऊंगा, हैंड रिटन सॉल्यूशन हर एक चीज का दूंगा, हर एक क्वेश्चन में आपका डाउट भी लूंगा। तो ऐसे 800 से ज्यादा क्वेश्चन थे। वर्कबुक के अंदर बेटा हमने 230 से ज्यादा क्वेश्चन दिए जिनके सॉल्यूशन वर्कबुक के अंदर गिवन थे, ठीक है। तो अगर बच्चों को यहां पे डाउट आता है तो बच्चे मुझसे टेलीग्राम पे पूछ लेते हैं, संडे के लाइव सेशन में पूछ लेते हैं, वरना अदरवाइज यहां सॉल्यूशन गिवन होते हैं मोर देन 230 क्वेश्चन। और पीवाईक्यू में हमने 250 से ज्यादा क्वेश्चन दिए इलेक्ट्रिकल के पीवाईक्यू में, इसमें भी सॉल्यूशन गिवन थे।
तो ओवरऑल बच्चों अगर आप हिसाब लगाओगे अराउंड 1300 से ज्यादा क्वेश्चन मैंने बच्चों को नेटवर्क के अंदर प्रोवाइड किए हैं, विद सॉल्यूशन प्रोवाइड किए हैं। और इसमें अगर बच्चे इतने क्वेश्चन नहीं भी लगा पाते, अगर वो सिर्फ और सिर्फ ये क्लास वाले क्वेश्चन भी कर लेते हैं, they will have a very very good command on networks. तो इतना हमने अकम्प्लिश किया है बेटा जस्ट 22 डेज के अंदर। अब आप सोचिए किस तरह का बच्चों का एक तरह से स्लोप रहा होगा, ट्रेजेक्टरी रही होगी, कितना रैपिडली उन्होंने चीजों को सीखा है। और इन बच्चों ने जिन्होंने सीरियसली फॉलो किया है ना बेटा ये कोर्स, उन्हें नेटवर्क में लाइफ में कभी दिक्कत नहीं आने वाली है। They will have a very very good command on all the topics. और इसमें मैं वो क्वेश्चंस तो काउंट ही नहीं कर रहा हूं जो मैं टेस्ट में दे रहा हूं। टेस्ट में हर संडे 15 क्वेश्चन का टेस्ट हो रहा है, इस संडे उनका मेगा टेस्ट होने वाला है 50 क्वेश्चंस का। तो ये सारी चीजें एक इकलौते कोर्स के अंदर, एक सब्जेक्ट के अंदर हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। एक सब्जेक्ट पे इतना फोकस करके कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। तो यार देखो, examdost के थ्रू मेरा एक ही एम है अभी, हर सब्जेक्ट के अंदर आप लोगों को कंटेंट इस तरह से प्रोवाइड करना है कि टाइमली मैनर में सब्जेक्ट भी कंप्लीट हो जाए, बट उसको ओवरऑल वे में कवर करना है। ना सिर्फ उसके लेक्चर्स लगाने, उसके क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराने, उसके टेस्ट भी कंडक्ट कराने, उसके डाउट भी आंसर करने हैं। तो आपको ओवरऑल वे में और साथ साथ शॉर्ट नोट्स भी बनवाने हैं, जिससे कि आप लोगों का रिवीजन भी इजी होता रहे। तो ये सारी ही चीजें लेके चलनी है ताकि ओवरऑल डेवलपमेंट हो एक सब्जेक्ट के अंदर। अब ये तो भाई हमारा जुलाई बैच का पहला सब्जेक्ट था नेटवर्क। अब आने वाला है हमारा ना सबसे महान, सबसे बड़ा subject, that is going to be your electrical machines. तो इलेक्ट्रिकल मशीन्स के अंदर तो बेटा इससे भी ज्यादा धमाल होने वाला है, क्योंकि ज्यादा नंबर ऑफ आवर्स हैं, तो क्वेश्चंस का काउंट इससे भी अधिक होने वाला है। तो आप सोचिए कि किस लेवल पे तैयारी होगी कि जब हर टॉपिक के शॉर्ट नोट्स बनेंगे, हर टॉपिक का एनिमेशन डिस्कस किया जाएगा, हर टॉपिक से रिलेटेड आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तो यार ये हम लोग कब से स्टार्ट करें? 27 July से। तो 27 July के बाद जितने भी हमारे कोर्सेज पे डिस्काउंट है बेटा वो वेव ऑफ कर दिए जाएंगे। अभी डिस्काउंट क्या चल रहा है, अगर आप लक्ष्य बैच पे देखोगे उसमें 20% प्राइस ड्रॉप करके हमने रखा है, नीव बैच में देखोगे उसमें भी 20% प्राइस ड्रॉप करके रखा है। तो सभी बैचेस पे 20% प्राइसेस लेस चल रहे हैं। तो अगर आप अभी ज्वाइन करते हो, चाहे तो आप फुल पेमेंट करके कर सकते हो, चाहे आप इंस्टॉलमेंट्स में पे कर सकते हो, you will get 20% less price. अब आप सोच रहे होगे सर अगर अभी ज्वाइन कर भी लें तो ये नेटवर्क कैसे कवर करेंगे, आपने तो 84 घंटे का सब्जेक्ट दे दिया। बेटा देखो इसमें बहुत सारे आवर्स ना अपने क्वेश्चन सॉल्विंग में गए।
अगर आप थोड़े क्वेश्चन सॉल्व करते हो, यानी कि जैसे मान लो मैंने 800 कराए हैं, आप 400 करते हो और आप थ्योरी पूरा कवर करते हो, आप लेक्चर का स्पीड 1.5x 2x करके देखते हो, तो डेफिनेटली आप इसको काफी कम टाइम में भी कवर कर सकते हो और आप हमारे बराबर आ सकते हो, साथ चल सकते हो। लेकिन व्हाट अबाउट दूसरा सब्जेक्ट सर जो डिजिटल आपने पूरा कर दिया, डिजिटल का देखो इलेक्ट्रिकल में वैसे भी वेटेज बहुत कम है, उसे लास्ट के लिए छोड़ सकते हो और डिजिटल के आवर्स नेटवर्क से थोड़े कम ही रहेंगे, तो वहां पे आप और इजीली वाइंड अप कर पाओगे। और वहां अगर पूरा ना भी कर पाओ सब्जेक्ट तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर लेना, जैसे सीक्वेंशियल कर लेना, जैसे कॉम्बिनेशनल कर लेना, इस टाइप के टॉपिक्स कर सकते हो। और अभी हमारे साथ आप मशीन के साथ शुरू कर सकते हो। मशीन के लिए जो प्री रिक्विजिट होते हैं जैसे three phase circuit, coupled circuit, इसके लेक्चर बेटा मैंने मशीन के फोल्डर में डलवा दिए हैं, उनको आप पहले देख सकते हो। एसी एनालिसिस थोड़ा बहुत आप कवर कर सकते हो और मशीन से शुरू कर सकते हो। मशीन के पैरेलल में दूसरा सब्जेक्ट अपना कंट्रोल आने वाला है। कंट्रोल के लिए लैप्लास में कंट्रोल में ही कवर कराऊंगा, तो कोई प्री रिक्विजिट की जरूरत नहीं है। तो आप अभी से भी शुरू करते हो तो एक अच्छी रैंक को एम कर सकते हो। बस थोड़ा सा स्मार्ट होना पड़ेगा कि जो सब्जेक्ट ऑलरेडी बीत चुके हैं उन्हें किस तरह से कवर करना है। नेटवर्क में कम क्वेश्चन और हाई स्पीड पे लेक्चर देख के और डिजिटल के अंदर सिलेक्टेड टॉपिक कवर करके, yes you can come up at par with the other students. और मशीन्स का देखो डेडिकेटेड कोर्स भी हम लोगों ने लॉन्च किया है भाई। मशीन का डेडिकेटेड कोर्स पे भी 20% डिस्काउंट दे रहे हैं यूजिंग द कोड EM20। तो अगर आप यहां पे लेते हो तो 4000 की जगह आपको 3200 में पड़ेगा। लेकिन one promise I will make to all of you, machines का कोर्स नेटवर्क से भी नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेवल पे जाने वाला है, तो आप लोग काफी एंजॉय करने वाले हो, ठीक है। तो अगर किसी भी बच्चे की कोई क्वेरी रहती है हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना। व्हाट्सएप नंबर है 7089047561। इस पे आप कोई भी क्वेरी भेज सकते हो, will be happy to answer all your queries, ठीक है। तो I hope you like the video. Video अच्छा लगा हो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। कोई बात अगर आपको वन टू वन करनी है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टेक्ट करें, ठीक है। चलिए, thank you to all of you and all the best to all of you.